अभिशेक मिस्रा ने लिखा है प्रणामनंस्री रिष्टों में एक दूसरे के एहंकार को खुराग देना क्या ठीक है जबकि आप इस जूट के सत्ति को मेंटली ही सही पर जानते हों और दूसरा इसी खुराग की आशा करता हूँ रिष्टे और तमाम संबंद खड़े ही इसी सरकस पर हैं अहंकार को भोजन देने पर खड़े ही हैं बहुत कम संबंद बहुत कम रिष्टे ऐसे होते हैं जहां पर अहंकार को भोजन देने की विवस्था नहीं होती और ये दबाव भी बित्ति के उपर नहीं होता कि हमको सामने वाले के अहिंकार को खुराग दे। कम संबंद होते हैं, बहुत फार्चुनेट सौभा के साली लोग हैं जिनको ऐसे संबंद उपलब्द होते हैं, अन्निता तो वो चल नहीं है, जैसे तुम अपना डॉगी पालते हो, अब तुमको उसको सहलाना ही है, उसकी गर्दन, उसकी पीट सहलानी है, पारवारा के हो जाएगा, कोई लेना देना नहीं इस बास से, क्या मिल ला है उसको, अब बस अच्छा लगगा है उसको, तो जैसे ये गर्दन सहलाना होता है, किसी डॉगी का, अपने पेट का, अपेट तो कोई भी हो सकते हैं, आजकल तो लोग कुछ भी पालते हैं, गोड़ा, प्यध बिल्ली, कोई अब गर्दा तो नहीं पालते हैं, पालना चाहिए वो उसने भी क्या बिगाड़ा है, उसको भी पालना चाहिए, नहीं पालते हैं, फिर आले ज्यादा थे लोग संबंद ऐसे ही पुरा एक सरकस या जू कह लें, उसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, बहुत सारे संबंद, इसलिए कई बाल लोग को लगता है कि ये सहर में एक जू होता है, हर घर में अपने किस्म का एक जू होता है, अजायब घर अलग-अलग मांगे हैं विचित्र विचित्र, विचित्र विचित्र इच्छाएं हैं और इच्छाएं अभिशेक निश्चित ही एहंकार की हैं, एहंकार की हैं अरधात, अज्यान की हैं, अज्यान और एहंकार एक ही सिक्के के दो पहलों, दोनों साथ-साथ रहते हैं, अब व्यक्ति को लगता है कि इस भोजन से उसका कुछ बनने वाला है लेकिन कभी उसने ये एनलाइज नहीं किया होता है कि इस खुराक से हमारा कुछ सचमुच में बनने वाला है दिन में तुम किसी को दस बार I love you बोलोगे इससे कुछ बनेगा उसका या प्रेम की कोई नदी बहने लग जाएगी जादा गहरी जीवन में कई बातों बस शब्द हो जाते हैं इधर से गूजते हैं उधर चले जाते हैं लेकिन सुनने की आदत पड़ी है तो कई बार बित्ति को लगता आज बोला नहीं जगड़ी जटड़ खड़े हो सकते हैं फिर और सुक्ष मुरूप से सुक्ष मुरूप से तमाम भोजन तमाम चीजें पैदा होती चली जाती है संबंद इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ बहुत ब्यापक धराता है उसमें असीम संभावनाएं हैं लेकिन संभावनाएं तो किसी भी दिशा में जा सकते हैं अब तुमने पूछा है कि अगर इस बात को जानते हैं हम अच्छे से कि ये दूसरा आसा कर रहा है और उसको खुराग देनी हैं तो हम करें क्या वस्तुते यहाँ पर आती है प्रैक्टिकल हमारी अप्रोच सामने वाला अगर अच्छा है बहतर व्यक्ति है संभेदन सील है लेकिन अभी वो उल्जा है अपने किसी अज्ञान की परतों में तुम्हारा भी उसके प्रतिप्रेम भाव है संबेधना है कल्यान की कामना है लेकिन तुम साब साब देख पाते हो कि आकांच्छा तो एंकार की है और ये एक आदत के पैटरन में बदल रही है चीज तो फिर यहां पर बड़ा ही ट्रिकी सा बड़ा ही विचित्र सा जो है घटना करम पैदा होता है कि जो जान रहा है वो इसको दो धरातल पर लेगा करेगा भी क्योंकि अगर नहीं भोजन देंगे तो रियक्शन पैदा होगा और धीरे धीरे उसको कम भी करेगा ये एडिक्शन को खतम करने की जैसी चीज होती जैसे कोई व्यक्ति रोज कोई तंबाकू खाता रहा है शराब पीता रहा है और अचानक ये पता चले कि नहीं इसको छोड़नी चाहिए ये इसके स्वास्ति के लिए हानिका रख है ये एहसास बिल्कुल क्लियर हो जाया उस व्यक्ति को तो चिकिस्तक भी उसको क्या सला देते है कि एकदम से मत छोड़ देना क्योंकि जो बॉडि माइन्ड है जो शरीर मन है वो ट्यून हो चुका है उस एडिक्शन का अगर एकदम से छोड़ोगे तो वो रियक्ट करेगा धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा लेते रहो बीमारी में भी कई बार क्या होता है लोग बीमार पढ़ते हैं और एक बड़ी हैरान करने वाली चीज़ सामने आई इस पर कई चीकिस्तकों ने रिसर्च भी करी तो लोग अचानक डर के मारे सब छोड़ देते हैं अगर वो पीते थे तो बिलकुल छोड़ देते हैं तंबाको खाते थे तो बिलकुल छोड़ देते हैं लोग कहते भी हैं लेकिन तब उनकी बाड़ी और वैलेंट्री रियक्ट करती है और हीलिंग में डिस्टर्बेंस पैदा हो जाता है उनका जो स्वास्त है उसमें बाधा खड़ी हो जाती है तो उनकी मात्रा कम करके उनको दिया जाए वो भी उनके लिए दबाई है बीमार पड़े थे अस्पताल में तुमको कोई तंबाकू ले जाने थोड़ी सी दो-चार दाने उसको दे दिये जाए तो उसके हीलिंग के लिए फायदा ही होगा मैं लब इसको कोशिस मत करियेगा हास हॉश्पिटल के अपने रूल होते हैं अगर कहीं कोई ऐसा बेक्ती है तो उसको फॉलो करियेगा लेकिन मैं कह रहा हूँ कि ये समझदारी होगी तो जब दिखाई देता है कि अहिंकार भोजन मांग रहा है तो थोड़ा भोजन उसको दे भी और थोड़ा विड्रा भी करें अपनी जागरती को बढ़ाएं और दूसरे को जागरत होने में सहयोग दे तो अगर सारी परिस्थितियां बहतर हुई वो ब्यक्ति सौभागे साली हुआ और करने वाला सौभागे साली हुआ तो स्तंभव है कि उसके अहिंकार की जो मांग है भोजन की वो बंद हो जाए लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा कुछ करने सकते मूरू बात यह है कि यहां प्रतीक ब्यक्ति अपनी शान्ती और प्रसंद्धा पर ही काम कर सकता है तो इस बात को स्तमझ लेना ब्यक्तिगत रूप से उचित है दूसरे के साथ बस के वो सहयोग किया जा सकता है लेकिन अगर वो खेल चलता ही है और खेल में बहुत परसानी नहीं है तो पिर खेल चलाया जा सकता है फिर वहां पर तुमारे डौगी और पिट का ही एक्जाम्पल आएगा उसकी अपनी शीमा है लेकिन वो अच्छा भी है उसकी अपनी तमाम अच्छाईया भी है लेकिन उसकी तमाम सीमाएं भी है तो तुम जारी रखते हो उसको टहलाना, उसके साथ खेलना उसको सहलाना जारी रखते हो क्योंकि और करोगे भी क्या अब बैट किसी जिन अपने डॉगी को प्रवचन तो नहीं देने लग जाओगे क्या रखा है रोड सुबह सुबह इस तरह से भौकने में कि गर्दन सहलवाने से क्या मिलता है तुमको वो तो तुमको फटी-फटी आँखों से देखेगा ज्यादा समझाओगे तो और ज्यादा भौकेगा कुछ कर तो पाएगा नहीं क्योंकि अभी उसका वो फ्रेम आफ अंडरस्टेंडिंग पैदा ही नहीं हुआ है तो अगर कोई इतने एनिमलिस्टिक पाश्चिविक धरातल पर उलज के रह जाए लेकिन वो उतना प्यारा भी हो जैसे तुमारा एपेट प्यारा होता है चल ले दो खेल की तरह उसको उसको बहुत ज़्यादा उसमें लड़ने उलजने की जरूरत नहीं है खेल ऐसा खेलो उसको लेकिन मनुष्य होने के नाते हम यह मानते हैं कि थोड़ी पॉसिबिलिटी तो होती है कि बैक्ति को जागरत किया जा सकता है तो उसमें भी हार मत मानो थोड़ी थोड़ी जागरत की कोशिश भी करते रो यही किया जा सकता है और कुछ किया जा नहीं सकता है कुछ किया जा जागरत क 믹्युद लंप क्यांड़ी घरचा है जी जाबेस्टोरो कं चुछ कि झाल झाल यहीं सेलगी जागरоз Więc तो हो जागरि जाँ लगज़야 क्र जाबेस्टो क्राम झाल